मेरा आप सभी को साधर प्रना, मैं देपे का आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चानल आपकी बैठेक में तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे F.I.H. Hockey Women World Cup 2022 की जो की और एक जुलाई से शुरू हो चुका है और ये World Cup 18 जुलाई तक चलने वाला है ये जो World Cup रहेगा ये Spain और Netherlands के अंदर खेला जाएगा वही Indian Women Team की हम बात करते हैं तो भारत ने अपना campaign और इस World Cup के अंदर शुरू कर दिया है जो की World No. 4 इंगलेंड के अगेंस इंडिया ने अपना इस World Cup का स्टार्ट किया है और उस मुकाबले को एक एक के ड्रॉ पर जाकर खत्म किया जिसके वज़े से दोनों ही टीम्स को एक एक पॉइंस मिल गए है नेक्स्ट बात करते हैं तो भारत के अगर हम स्क्वाइड की और भी नजर डाले तो रानी रामपाल जो की फॉर्मर कैप्टेन थी टोकिया उलम्पिक्स के अंदर उनके अलावा जो बाकी 20 मेंबर की टीम है इंडिया की इस वर्ल्ड कप के अंदर वो बिलकुल वही टीम है जो कि हमें टोकिया उलम्पिक्स के अंदर खेलती हुई नजर आई थी जिस टीम के साथ इंडियन विमन टीम ने फॉर्थ पोजिशन पर फिनिश किया था तो काफी जादा उमीदे जरूर है और सवीता पुनिया लीड करती हुई नजर आ रही है इंडियन विमन टीम को वहीं बात करते हैं तो अभी रीसिंटली F.I.H. Pro League के अंदर भारते थर्ड पोजिशन पर फिनिश किया है काफी धमाकेदार और इंप्रेसिव परफॉर्मेंस रहा है वहाँ पर इंडियन टीम का तो हम उमीद करते हैं कि उसी मोमेंटम को जारी रखते हुए भारत इस वर्ल्ड कप के अंदर भी काफी ही अच्छा हमें देते हुए नजर आए और होफुली पोडियम फिनिश भारत की तरफ से हमें देखने को मिले बाकी बात करते हैं तो जैसे की इंगलेंड के अगेंस्ट अल्रेडी भारत माच खेल चुका है और आज भारत अपना दूसरा मुकाबला आप सभी को खेलता हुए नजर इना के बाद भारत आपको न्यूसिलेंड के खिलाफ अपना मैच खेलता हुए नजर आएगा जिसके साथ सबी जो पूल मैचेज होंगे वो खत्म हो जाएंगे और जो टॉप की टू टीम्स रहेगी हर एक पूल में वो क्वार्टर फाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर जा तो चले फिर यह थी हमारी आज की वीडिया आप सभी के लिए बाकि स्पोर्स रेटेड अपडेट्स और कॉमन मिल्स गेम से जुड़ी हर कबर जानने के लिए चानल के साथ जरूर चुड़े रहे और इसको जरूर सब्सक्राइब कर दे तो तांक यू फॉर वाचिंग दे वीडियो